आज जो हम लोग टॉपिक कर रहे हैं IOT में, यह हमारे सलेवस का लास्ट टॉपिक है, IOT कोड जनरेटर. इसका मिनी यह ही है कि हम लोग iot में जो भी हमने देखो सबसे पहले sensor था sensor से हमने networking पर आए, networking के बाद cloud computing पर आए cloud computing के बाद में हमने programming को सामिल किया अब उस programming को हमें generate करना है जो की काम होता है iot का तो data को प्राप्त करना होता है application से अलग-अलग platform से हम लोग उसको प्राप्त कर रहे हैं application को develop भी करना पड़ता है यह और यह काम जो application को develop करने का काम है चाहे हम लोग उसके लिए हडूप यूज कर रहे है या कुछ भी यूज कर रहे है वो time consuming होता है इसके अंदर हम लोग data flow modeling language भी यूज करते हैं यह designing concept है ताकि software को develop किया जा सके quality को इससे बढ़ाया जाता है अगर आप कोई चीज की design करके फिर development करते हैं तो उसकी cost भी कम पढ़ती है और quality जो है वो अच्छे आती है अब आप diagram से अगर इसको subject तो यह बताया गया है कि data flow diagram में क्या बताया गया है कि general होता है और reference होता है दूसरे side जो होता है वो software engineering का जो काम है वो हम लोग इसके अंदर करते हैं अब next जो चीज है documentation के type होते है सर्वे होते हैं तो better यह रहेगा कि आप एक तरह से basic software engineering के concept समझ नहीं जिसे आप analysis करते हैं फिर design करते हैं फिर development करते हैं तो इसके अंदर हम क्या करते है framework का use करते है code को generate कर लेते हैं तो इसमें Gewर की जोदिद्पड़ती है open source component होते हैं जिस से हम लोग analysis या Communication का काम इसके अंदर हम लोग करते हैं और यह lifecycle करके अनूसार काम करेगा और मतलब उसका process होगा, उसका analysis होगा, फिर designing होगा, फिर वो code generate होगा जो भी software आप लोग समझते हैं, चाहे वो कोई भी software हो, चाहे वो Android में हो, चाहे आयोटी में हो, चाहे जावा में हो, चाहे डॉटनेट में हो, उसका एक framework होता है framework का मतलब होता है उसमें एक architecture होता है behavior होता है hardware का view होता है physical space होता है कुल मिला के सभी प्रकार के component classes और function जो है वो उसके अंदर सामिल होते हैं अब बात करती है कि code को कैसे generate किया जाए code को generate करने के लिए जैसे मैं सुरू से बता रहूं कि software engineering का एक concept है सबसे पहले आप software element को access करवाते हैं फिर उसको convert करवाते हैं convert करने का मतलब data को प्राप्त करना variable को declare करना पड़ता है और जब हम उसकी connectivity करते हैं तो कि हमें इसके अंदर networking की जोद पड़ती है और networking का मतलब connectivity होता है port की जोद पड़ती है interface की जोद पड़ती है port होता है एक computer को दूसरे computer से जोड़ना तो जोड़ने में जो है यह हमें port क्या करता है मदद करता है उसके बाद में जब हम उसको component के द्वारा जोड़ लेते हैं फिर हम लोग उसके behavior को represent करते हैं कि वो कैसे उसका link बना हुआ है और वो link कितनी देर वो connected रहेगा कैसे उसका उपयोग लिया जा रहा है तो मैं एक बार वापस इसका overview तुम्हें बता हूँ तो यह हो गया है कि हमें code को generate करना है तो सबसे पहले हम त्यारी करते हैं data को collect करते हैं फिर हम उसको convert करते हैं data को declare करते हैं उसके port number हम लोग चेक कर पता करते हैं और चेकरने बाद cheapest करने बाद हम लोग moode का पता करते है moode का मतार ऑथा है कि हम यह पता करते है कि उसका behavior क्या है उसके बीच में ौन्क क्या है यह सब चीज है कि की बेखते हैं यह सब पानक्षन फेजा कि हम संक Training कि मता हम कम्यूकिन लिंक के इनदर बनाते ह उसको connect करवाना है अब एक basic सी बात है कि आप से कोई पूछ लेगी component और things में क्या फरक होता है तो आप यह बता सकते हैं कि component में data को declare क्या जाता है और things में आप लोग properties हो गये message हो गया यह तरह से diagram के द्वारे इसको समझाय हुआ है कि data का declare message port हो गया event हो गये action हो गये behavior हो गया बॉड हो गया मतब जित्ती भी चीज़ा आपने भी पड़ी थी mode हो गया पूर्स हो गया component हो गया तो सारी चीज़े सके अंदर सामिल करी गी है कि लिंक किसका में आ रहा है transmission के लिए यह किसका में आ रहा है function के लिए यह किसका में things हो गए और यह सब उसके क्या होगे component हो गए अब code जो भी आपने बनाए है उसको आप generate करेंगे code को launch करेंगे launch करने से पहले वह SC का concept सबसे पहले analysis करना है input output को import करना है framework को design करना है कि आखे हम क्या करना चाहते जो भी मैं GUI interface आपको provide कराता है जिसमें सभी प्रकार के class modeling और इसके अलावा जो कि किसी भी code को generate करने में आपको मदद करता है सभी प्रकार की फाइले यह आपको provide कराता है और किसी भी language को run करने आपको क्या करवाता है मदद करवाता है यह basic सा इसमें डाइग्राम भी बनाया हुआ कि किस तरह से model है XML है file है और इधर हम लोग framework की बात कर रहे है code को generate किया जाता है फिर हमें क्या मिलता है output इसमें क्या होता है प्राप्त होता है